अपने इस डिजिटल प्लेटफोर्म पर स्टार्ट करने वाले हैं एक नियू सब्जेक्ट that is strength of material चाहे आप civil engineer से हैं चाहे आप mechanical engineering से हैं आपके लिए ये subject as a core subject हुआ करता है strength of material जब भी हम बात करते हैं design perspective के तो design में जैसे ही हम बात करते हैं हमारे mind में कही ना कही आती है forces, stress, strain, deformation कि ये कुछ words ऐसे होते हैं deflection वगेरा ये कुछ words ऐसे होते हैं जो आपको जैसे हम design की बात करते हैं तुरंत आपके mind में आते हैं तो basic subject जो इनसे deal करता है that is the strength of material जो basic subject है जो कि आपकी core को build करता है ठीक है तो हम बात करने वाले हैं आज से इन वीडियोज में, that is the strength of material, okay? So, सबसे पहले, जब भी हम किसी भी एक subject की बात करते हैं, चाहे वो strength of material हो, चाहे वो fluid mechanics हो, engineering mechanics हो, कुछ भी, किसी भी तरह का subject क्यों ना हो, सभी subjects की अपने एक real environment में importance होती है, okay? तो हम उसी real environment को देखते हुए, हम यहाँ पर सीखने वाले हैं, उस subjects की feeling को, हमें पहले यह भी समझना होगा, थियोरी इससे काम नहीं चलेगा, सिर्फ और सिर्फ अब में थियोरी भी पढ़ते रहेंगे, तो हमें practical knowledge की भी जरूरत है, ठीके? हम इस session में, हम इन वीडियो में, जो फर्दर हमारी वीडियो होने वाली है, सभी में हमें जो भी subject यहाँ पर deal करना है, सभी की एक thorough knowledge होनी बहुत जरूरी है, और जितने भी हमारे basic subjects हैं, जैसे engineering mechanics हुआ, strength of material हुआ, fluid mechanics हुआ, यह सारे ही subjects ऐसे हैं, जिन में आपको basic understanding on the practical basis भी होनी चाहिए, क्योंकि कोड़ चीजे ही बताती हैं आपको, कि हाँ कौन सी चीज हमारे real environment में, किस side में है, तो, one to one हम discussion अच्छे से करेंगे, हर एक topic का, हर एक concept का, ठीके? साथ ही उसकी हम practical environment में जो approach लगती है, उसके बारे में बात करेंगे, theoretical से कहीं उपर होने वाले हैं, यह videos आपके लिए, ठीके? तो, बने रहे हैं साथ में, start करते हैं, सबसे पहले हम strength of material को, तो strength of material, ठीके? हमारे चाहे कोई से भी exam हो, पी-स-उस से related, ठीके? A-E-C-A-E-C-A-E-C-A, जिससे भी आपके related, आपके exam से हैं, ठीके? वहाँ पर आपको strength of material से, खासा अच्छे questions देखने को मिलते हैं, काफी questions देखने को मिलते हैं, design से काफी question देखने को मिलते हैं, चाहे mechanical के बाद के जाएं, और जैसे कि कुछ ऐसे exams भी होते हैं, जिसमें electrical, mechanical का mind होते हैं, तो electrical के लिए भी ये काफी अच्छे videos होने वाले हैं, ठीके? तो आप किसी भी exam के त्यारी कर रहे हैं, ये videos आपके लिए beneficial हैं, ठीके? तो start करते हैं जैसे strength of material, वाले subject को, feeling के साथ, देखेगा simple सी बात, simple सी बात देखेगा, मान लेते हैं कि हम यहाँ पर इस तरह से condition लेके चल रहे हैं, मान लीजिए, ये आप हैं, ठीके? मान लीजिए, ये आप हैं, ओके? मान लीजिए, ये आप हैं, ओके? और साथ ही, अगर मैं बात करता हूँ, आपको मैंने skates पैनाए हुए हैं, rolling shoes, इस तरह से imagine कीजिएगा, ठीके? मैं ये मान के चलूँगा कि यार, imagination आपकी ये है, क्योंकि engineer, अगर imagination नहीं कर रहा है, तो वो engineer नहीं है, ठीके? तो imagination आपकी flow ने, हमने कहा कि यहाँ पर आप हैं, जो skates पैने हुए हैं, ठीके? एक condition आपकी ये है, आप पर मैं एक force लगा रहा हूँ, मान लिजे इस तरह से, आप पर मैं एक force लगाता हूँ, इस तरह से, तो अगर मैं आपकी उपर एक force लगाता हूँ, आप move कर रहे होंगे, अब जड़ा feel कीजेगा, कि आपके अंदर कोई force डवलप हो रही है, आपके अंदर कोई force डवलप हो रही है, ठीके जड़ा सोचिएगा, ठीके अगर आप बहुत तेजी से साथ जा रहे हैं, तो हो सकता है, कि आपको ऐसा लगए कि हाँ, चीजे कुछ अंदर अड़बड हो रही है, ठीक है, तो वो चीज की बात नहीं हो रही है, में चीज क्या है, यहाँ पर stresses यहाँ पर बात हो रही है, कुछ internal effects की, internal effects in the sense of forces, forces internally आपको कुछ महसूस हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा होगा, देखेगा, सोचेगा इसके बारे में, अब एक ऐसी condition लेके चलिएगा, अब एक ऐसी condition लेके चलिएगा, this is the case 1, ठीक है, अब मैं यहाँ पर case 2 लेके चल रहा हूँ, एक simple case, यहाँ पर मान लिजिए, आप ही है, ठीक है, यहाँ पर मान लिजिए, आप ही हैं, और आप पर, मान लिजिए, मैं एक force लगाता हूँ, इधर से, और एक force लगाता हूँ, इधर से, अब ज़रा सोचेगा, अपनी situation को, अब अपनी situation को सोचेगा, क्या हो रहा होगा आपके उपर, कि आप अगर ये हैं मान लिजिए, और आप पर एक force लग रहा है, उपर की तरफ और एक force लग रहा है, नीचे की तरफ, तो अब सोचेगा, क्या आपकी condition हो, और साथ ही हमारे पास जो forces हैं, वो हमने क्या माने हुए हैं, same, equal magnitude के, ठीक है, तो अब आपकी condition क्या है, कि आप हैं तो रुके हुए, हैं तो आप static position में, बट आपके उपर इंटर्नल effects महसूस हो रहे हैं, आपके अंदर, आप feel किजएगा, कि आपके अंदर internal effects महसूस हो रहे हैं, तो यही जो हमारे पास, हमारी surrounding में, जितनी भी conditions, जितनी भी situations ऐसी होती हैं, जहां पर हमें internal forces, internal forces महसूस हो, ठीक है, जहां पर हमें internal forces महसूस हो, that subject, जो भी यहां पर science की, वो particular branch, जिसमें हम बात कर रहे हैं, उस internal effects की, उस internal effect की, that subject is known as the strength of material, dealing with the internal effects of the body, dealing with the internal effects of the body, that subject is the strength of material, और basically इसके नाम जो हम जानते हैं, that is the mechanics, that is the mechanics of, mechanics of deformable, or mechanics of deformable, or real solids, और इसका एट नाम और है, mechanics of material, mechanics of material, ठीक है, ऐसे ही हमारे पास इसके और भी नाम होते हैं, ठीक है, जैसे की, theory of, theory of, theory of, theory of elasticity, theory of elasticity, ठीक है, यहां पर जी, deformable real solids की बात किया है, उसको हम M.O.S. बोल देते हैं, इसको हम M.O.M. बोलते हैं, और इसको हम T.O.E. बोलते हैं, ठीक है, तो इन नाम से भी हम, S.O.M. को जानते हैं, ठीक है, इन नाम से भी हम S.O.M. को जानते हैं, तो उम्मीद है आपको यहां से, इसकी basic feeling समझ में आ रहे होगी, strength of material, basically क्या है, strength of material में, अगर मैं इस condition की बात करूँ, तो यह S.O.M. नहीं है, S.O.M. में आपको पहले क्या करना होगा, material को equilibrium में, पहले चीज़ अपने mind में कहले क्या नहीं है, static equilibrium में, static equilibrium में, हम अपनी condition को लेके चलते हैं, तो static equilibrium में, आप condition को लेके चलिएगा, engineering mechanics में, अगर मैं इस part की बात करूँ, कि आपको मैंने rolling suits पहनाए हुए हैं, और आप पर मैं सिर्फ एक force लगा रहा हूँ, एक direction से, तो आप जब यहां से इधर की और move कर रहे हैं, तो आपके उपर कोई भी internal forces नहीं generate हो रहे हैं, नहीं produce हो रहे हैं, तो आप किस में गएं, आप जा रहे हैं हैं यहां पर engineering mechanics, engineering mechanics subject में, ना की strength of material में, engineering mechanics subject में, ना की strength of material में, उम्मीद है आपको यहां तक यह basic understanding समझ में आ गई होगी, जो यह basic understanding एकदम clear wording में लेके चल रहा हूँ, ठीक है, तो यह है हमारा simple strength of material, ठीक है, जिसको हम basically feeling के साथ समझते हूँ चल रहे हैं, ठीक है, अब next की तरफ चलते हैं, आगे हम आगे देखते हैं, कि जो हमारे पास mechanics होता है, ठीक है, जो हमारे पास mechanics है, यह strength of material, basically कहां पर लाई करता है, हमारे environment में strength of material कहां पर लाई करता है, एक point तो आपको समझ में आ रहा है, that is the internal effect, जो भी internal effect हमारे material में आ रहे होंगे, external forces की बज़े से, अगर internal forces develop हो रहे हैं, अगर internal effects develop हो रहे हैं, तो वो मेरा strength of material है, किस के अंदर हमारे real or deformable solids के अंदर, तो यही से हम mechanics को देखते हैं, क्योंकि हमारे पास जो strength of material है, उसका नाम जो है, वो basically हमारा mechanics of real or deformable solids है, तो mechanics word को पहले हमें समझना होगा, तो इसी mechanics word को समझने के लिए, हम पहले अपना एक overview लेके चलते हैं, अपने mind में, देखेगा, सोम की जो भी class होने वाली हैं आपकी, जिस तरह से भी हमारी videos फुर्दर चलने वाली हैं, उन videos में आपको एक चीज तो mind में रखनी है, कि आपने mind को एक दम open रखना है, ठीक है, उसे fix नहीं रखना है, जितनी मैं चीजे बोलने वाला हूँ, ठीक है, आज तक में भी आपने उन चीजों को नहीं सोचा होगा सोम में, ठीक है, तो ये याद रखेगा, कि जो मैं बोलने वाला हूँ, उसको open mind में आपको बस जाने देना है, ठीक है, क्या-क्या हमारे assumptions होते हैं, किस-किस तरह से हमें सोचना होता है, वो सारी चीजें आपको one by one करके, मैं अच्छे समझाता हूँ, चलूँगा, ठीक है, तो जैसे हमने यहाँ पर बात किया है, तो mechanics basically क्या है, अगर मैं mechanics की बात करूँ, तो study of all forces, study of all forces, चाहे वो internal हो, चाहे वो external हो, सारे forces की study हमारी mechanics कहलाती है, ठीक है, तो study of all forces, ठीक है, चाहे वो internal हो, या फिर external हो, ठीक है, हम सभी की study को combinedly, हम सभी की study को combinedly mechanics बोलते हैं, ठीक है, but mechanics के हम further three types करते हैं, और यह जो study हम कर रहे हैं, यह किसके उपर हो रही है, कौन सा material है वो, वो rigid body है, वो solid है, आपका liquid है, या आपका gas है, ठीक है, मतलब हमारे पास fluid है, या solid है, या फिर rigid body है, अब एक concept यहाँ पर आता है, कि rigid body क्या होती है, ठीक है, अब धिरे-धिरे हम सारी चीज़ों को लेके चलेंगे, पहले हमारे पास mind में क्या है, study of all forces, भाई, forces तो हम लगा रहे हैं न, forces तो external environment लगा रहे हैं न, external environment कुछ भी लगा सकता है, बट किसके उपर लगाएगा, किसके उपर लगाएगा, वो चीज हमारे लिए depend करता है, material, जैसे कि मैंने हैं आपर नाम लिखा हुआ है, फर्ष्ट तिंग इस mechanics of rigid bodies, तो पहला हमारा material हो गया, कुन सा rigid body, ठीक है, दूसरा हमारा material हो गया, deformable solids, एंड तीसरा हमारा material हो गया, mechanics of fluid मतलब, fluids से related, तो हमारे environment में, हम ये particular materials लेके चल रहे हैं, अगर मैं rigid body की बात करूँ, तो आपको मैं धीरे धीरे समझाऊँगा, कि rigid body क्या होती है, ठीक है, अभी आपको ये समझना होगा, धीरे धीरे, ठीक है, solids and fluids, fluids के हमारे दो टाइप होते हैं, liquid and gases, तो liquid and gases आप थोड़ा वो जानते हैं, solids के बारे में थोड़ा वो जानते हैं, ठीक है, तो इस्टार्ट करते हैं, mechanics, mechanics है, study of all forces on that particular materials, अब ये जो on particular materials हैं, उसी के basis पर, जो हमने particular material पकड़ा, और उस पर हमने forces की analysis की, ठीक है, तो वही analysis, वही particular material, हमारा इन सब में divide हो जाता है, जैसे कि अगर मैं study कर रहा हूँ, rigid body की, rigid body के उपर, अगर मैं external forces की study कर रहा हूँ, क्योंकि उसमें internal forces का जो sense आएगा, वो जो मैं rigid body समझा दूँगा, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, तो जो mechanics of rigid bodies है, उसमें हमारे पास होता है, statics and dynamics, further उसको हम divide करता है, mechanics of rigid body को, statics and dynamics, तो mechanics of rigid body में हम बात कर रहे है, study of, study of external forces, external forces, okay, study of external forces, अब यह जो study of external forces हो रहा है, mechanics of rigid bodies के लिए, तो यह mechanics of rigid body, मतलब rigid body के उपर study of forces, ठीक है, तो rigid bodies के लिए, सबसे पहले हमारे पास statics and dynamics है, और उसके बाद kinematics, and kinetics हो जाता है, dynamic वाला पाट, statics का मिलिंग क्या है, आपको equilibrium equations याद होनी चाहिए, ठीक है, अगर याद नहीं है, तो आप से याद रखिएगा, कि जो हमारे पास statics equation होती है, statics equilibrium के बात करते हैं, तो equilibrium में हमारे पास, अगर for the 2D, for 2D body, अगर मैं 2D के बारे में बात कर रहा हूँ, तो हमारे पास equilibrium equation क्या क्या होती है, एक होता है, summation fx equal to 0, net summation fx, force in x direction, point पर depend नहीं कर रही होती है, यह बात कर रही होती है, direction पर depend, on that particular body, particular body पर direction में, x direction में, सारी forces का sum हमारा क्या होना चाहिए, 0, दूसरी जो हमारी पास condition होती है, that is the fy 0, मतलब सारी forces का in y direction में, जो sum होना चाहिए, वो होना चाहिए, 0, and third condition is the summation m, moment का summation at any point, at any point on the body, at any point on the body, at any point in z direction, in z direction, equal to 0, at any point in z direction, equal to 0, यह moment is a vector quantity, और vector quantity की, अपनी एक direction होती है, तो यहाँ पर, जो हम plane की बात कर रहा है, अगर मैं plane कर रहा हूं, यहाँ पर लेके चल रहा हूं, x, y plane, तो x, y plane में forces तो हैं, but x, y plane का जो perpendicular plane है, जैसे कि z plane, तो उस z plane में होगी, moment की direction, क्योंकि moment की direction होती है, जिस plane पर वो लग रहा है, उसके perpendicular, नहीं समझ में आया है न, इसको हम फुर्दर अभी समझेंगे, moment के case में, ठीक है, तो अभी फिलहाल, हमें यहाँ पर equation को समझना है, कि एक equation है, summation fx0, एक equation summation fy0, और एक equation summation m equal to 0, तो यह तीन equation हमारी 2D plane के उपर, लग रही होती है, 2D plane के उपर, अगर हम 3D की बात करेंगे, तो यहाँ पर add हो जाएगा, summation fz, और यहाँ पर add हो जाएगा, summation m at any point in x direction, about x direction, और summation m at any point about y direction, also, तो यहाँ पर हो जाएगे, 6 equations, अगर 3D की बात हो रही है, wording पर धान दीजिए, ठीक है, 3D की बात हो रही है, short notes में, आप यह wording भी note कर सकते हैं, और अगर 2D की बात हो रही है, तो हमारे पास होती है, 3, 3 equations, तो यह हमारे पास condition होई है, statics की, statics का मतलब है, net condition हमारी equilibrium में होनी चाहिए, static अवस्था में होनी चाहिए, रुकी हुए अवस्था में होनी चाहिए, ठीक है, यहाँ पर सारे forces हमारे क्या होनी चाहिए, 0, body पर कोई भी force ना लग रहा हो, वो motion में ना हो, ठीक है, जबकि dynamic की जो बात करते हैं, dynamic में हम बात कर रहे होते हैं, जब body किसके अंदर आ गई है, motion में, जब body आ चुकी है, motion में, ठीक है, submission fx is not equal to 0, submission fy is not equal to 0, submission m about any point, in z direction not equal to 0, या इन तीनों चीज़ों में से, एक चीज not equal to 0, या फिर दो चीज not equal to 0, या फिर तीनों ही चीज़े not equal to 0, तो उस condition में हम बोलेंगे, कि body हमारी dynamic में है, body हमारी static net equilibrium में नहीं है, ठीक है, गलती मत करना, जो मैं बता रहा हूं, समझेगा उसे, अगर ये तीनों चीज़े हमारी 0 हैं, इंडिविज्वल ये तीनों चीज़े हमारी 0 हैं, तभी हमारी full body static में होगी, रुकी वे वस्ता में होगी, बट अगर उसमें से एक भी चीज नौन जिरो रह गई है, ठीक है, एक भी चीज जीरो रह गई है, और बाकी सारी चीज़े 0 हो चुकी हैं, तो वो body हमारी dynamic में हम बोल सकते हैं उसे, dynamic में हम कहते हैं उसे, ठीक है, वो perfectly static अवस्ता में नहीं है, ठीक है, तो अब जड़ा सोचिएगा, कि जहां पर, जहां पर, अगर मैं strength of material के बात करना, तो जहां पर हमारे पास body, हमारे पास body में, total forces, net forces, zero हो जाएं, but internal effect, कुछ ना कुछ महसूस हो, वहाँ पर, होगा तो static sense, बट वहाँ पर stresses होंगी, ठीक है, तो यह होता है हमारे real body में, अभी हम आगे उसके बारे में बात करेंगे, फिलहाल हम भी बात करते हैं हम rigid body के बारे में, यह rigid body क्या होती है, तो rigid body के बारे में समझेगा, अगर मैं यहाँ पर rigid body के बारे में आप से बात करता हूँ, ठीक है, rigid body क्या है, rigid body is that particular body, in which, after application of force, there is no, there is no particular word पर ध्यान देज़ेगा, there is no deformation, there is no deformation, no deformation, ठीक है, deformation क्या है, zero, अगर हम rigid body की बात कर रहे हैं, perfectly rigid body की बात कर रहे हैं, तो हमारे लिए क्या definition होने वाली है, कि हमारे पास deformation होने वाला है, zero, और अगर मैं rigid body को आपको थोड़ा सा और समझाने, बात करूँ यहाँ पर, तो आप एक काम कीजएगा, जो body deform ना हो, जो body deform ना हो, अब deformable चीज़े हम generally कौन से सोचते हैं, deformable चीज़े generally हम सोचते हैं, जैसे हमारे पास springs, तो springs को हम deformable मानते हैं, तो यहीं से हम example लेके चल लेते हैं, spring का, तो यहाँ पर, अगर मैं एक छोटा सा example लेके चल रहा हूँ, यहाँ पर spring का, तो देखेगा, यहाँ पर मैंने एक spring ले लिया इस तरह से, ठीक है, यहाँ पर मैंने एक spring ले लिया इस तरह से, अब इस spring को मैंने क्या किया, एक force दे दिया F, ठीक है, एक force दे दिया F1 मान लेते हैं इसे, और यहाँ पर, जो यह spring है, यह कितना यहाँ पर deform हुआ क्योंकि आपको पता है कि हम पहले से ही जानते है school level थींग है यह हमारी कि अगर हम force लगाते है spring पर तो deformation आता है और यह deformation हमारा किस formula से निकलता है f equal to kx से where k is the spring stiffness where k is the spring stiffness per unit force के लिए कितना deformation आया है उसमें per unit deformation के लिए कितना force लग रहा है per unit deformation के लिए कितना force लग रहा है तो per unit deformation के लिए कितना force लग रहा है इस चीज को अगर हम यहाँ पर देखें f upon x तो that is the stiffness तो यहाँ से माल लेजिए कि इसमें कुछ यह जो spring है माल लेजिए यह spring यहाँ पर पहुंच जाता है ठीक है यह स्प्रिंग यहां पर पहुंच जाता है that is the x1 deformation किसकी वज़ा से f1 force से f1 की वज़ा से x1 deformation है ठीक है अगर मैं एक similar similar dimension का similar dimension का एक extra spring लेता हूँ जिसे मैं बोलता हूँ basically tight spring tight spring क्या जिसका stiffness ज्यादा हो higher stiffness का spring लेके चल रहा हूँ तो अगर मैं यहां पर higher stiffness का spring लेके चल रहा हूँ तो यह यहां पर यह spring यहां तक हो गया same dimension original one तो original के हिसाब से जो हमने same dimension रखे है उस पर अब मैंने क्या लगा दिया है जो k2 है is greater than k1 है मतलब stiffness इसकी ज्यादा है तो जब यहां पर हम f2 को f1 को माल लिजे f माल लिया और f2 को भी f माल लिया तो यहां पर जो इसमें deformation होगा यहां पर जो इसमें deformation होगा वो इतना होगा इतना होगा in the sense वो होगा यहां से यहां से कितना deformation होगा इतना यह जो x2 है तो यहां से हमें दिख रहा है कि x2 is less than x1 क्यों क्यों क्योंकि मैंने इसका k2 क्या माना है जाद माना केवन से और force लगाया है उतना ही similar तो उतना ही similar अगर मैं force लगाता हूँ और हमारे पास deformation क्या जाएगा फिर अगर हमारे पास higher stiffness का एक spring है और एक है lower stiffness का spring तो force जो उस पर लग रही होगी same दोनों पर हम force लगा रहे हैं किस पर हमारे deformation कम आएगा सोचिएगा जरा किस पर deformation कम आएगा जिसमें stiffness ज्यादा है जिसमें stiffness ज्यादा है stiffness क्या कर रही है stiffness ये कह रही है कि unit deformation के लिए कितना force लगा रहे हो तो अगर मैं stiffness ज्यादा बोलता हूँ तो भाई आपको ज़्यादा force लगाना पड़ेगा same deformation के लिए ज़्यादा force लगाना पड़ेगा same deformation के लिए x1 के लिए तो यहाँ से एक चीज़ को clear रिखिएगा अपने mind में कि जब हम forces हम stiffness बढ़ा दे material की अगर हमारे अंदर stiffness बढ़ जाए material की ठीके तो क्या होगा कि अगर same force हम लगाते जाएं तो उस पर x की value कम होते जाएगी उस पर deformation की value कम होते जाएगी तो एक spring ऐसा सोच के चलो अपने mind में अब इसी चीज़ को हम नीचे की तरफ लेके चलते जा रहे हैं और फिर मैंने आपसे बोला कि एक spring ऐसा है जिसकी stiffness यह हमारे पास initial है जिसकी stiffness infinite है जिसकी stiffness infinite है ठीके तो उस stiffness वाले material के लिए x की value कितनी होगी same force पर force कितना लगा रखा है वही f f हमारे पास force लगा हुआ है तो इसमें जो हमारे पास deformation है वो deformation कितना आ रहा है 0 और अगर एक ऐसा spring जिसमें deformation 0 आ रहा है जिसमें deformation 0 आ रहा है after application of force after application of force अगर spring में deformation हमारा रहता है 0 तो इसका meaning क्या हुआ चाहे तो इस formula से आप जा सकते हैं कि अगर मैं k की बात करूँ तो force तो कुछ ना कुछ है math simple सी बात है force कुछ ना कुछ है ठीक है x की value मैं कहता हूँ 0 अगर body के लिए तो k की value क्या हो जाएगी k की value हो जाएगी tends to infinity k की value हो जाएगी tends to infinity तो इसका मतलब क्या होगा ऐसा spring जिसमें after force deformation मेरा 0 आए ऐसा spring जिसमें after force deformation मेरा 0 आए वही spring हमारा क्या कहलाता है k tends to infinity या फिर rigid body जिसमें after application of force कितना भी क्योंना force लगा लिया जाए तो यहाँ पर जो हमारे पास definition निकल के आ रही है कि rigid body वह body है जिसमें deformation हमारा 0 होता है जिसमें deformation हमारा 0 होता है that is the rigid body simple तो अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ जैसे हम बात कर रहे थे इस slide में तो इस slide में हम mechanics of rigid body में तो rigid body एक particular वो body है ध्यान से समझेगा rigid body एक particular वो body है जिस पर आप force लगाते रहेंगे तब भी इसमें deformation नहीं होगा यह जैसी थी यह वैसी की वैसी ही बनी रहेगी ठीक है तो ऐसी body को हम क्या बोलते हैं rigid body तो यह जो case में यहाँ पर बना रहा हूँ यह जो case में यहाँ पर बना रहा हूँ as a rigid body का यह case basically किसका हो रहा है यहाँ पर statics का क्योंकि statics में अगर आप simple देखोगे तो statics में होना चाहिए net force 0 तो net force अगर statics में मुझे 0 लेके चलना है तो मुझे force इधर अगर मैं x में force लगा रहा हूँ तो इधर भी मुझे x में उतना ही force लगाना होगा after application of forces यह body अभे भी इतने ही dimension की रहेगी dimension इसकी रहेगी same और अगर इसकी dimension रहती है same तो यहाँ पर यह कहलाएगी as a rigid body उमीद है आपको यहाँ तक rigid body का concept समझ में आ गया होगा statics की बाते समझ में आ गई होगी net equilibrium की बाते समझ में आ गई होगी ठीक है तो अब हम चलते हैं थोड़ा सा dynamics की तरब भी dynamics में क्या होता है कि जब हम बात कर रहे होते हैं किसी एक body की तो उस body में ठीक है dynamics में हमारे पास दो पार्ट है एक है पार्ट हमारा dynamics के हमारे पास दो पार्ट है एक पार्ट है हमारा dynamics के अगर मैं बात करूँ यहां तक हमने बात कर ली है rigid body की अगर मैं dynamics की बात करूँ तो dynamics के हमारे दो पार्ट हो रहे हैं एक पार्ट है हमारा kinematics, और एक पार्ट है हमारा kinetics, एक पार्ट है हमारा kinetics, तो simple से बात है, dynamic का मतलब क्या हुआ, motion में है body, dynamic का मतलब क्या हुआ, simple, motion में है body, net equilibrium में नहीं है, net equilibrium मतलब उसका 0 नहीं है, summation fx, summation fy, summation m में से, पुछना कुछ यहाँ पर 0 नहीं है, ठीक है, यह ती disability का मीनिंग है हमारे पास सिर्फ संभोस समझेगा डानमिक की वह पर् Delॉर गांच जिसमें हम के काईफ 175 जो बाते होती बॉइंस त्याई जीरो ग्रप्साइब कौशन जैसे अगर में 바겠 करों आप एक body ही, यह मान लेजे मेरे पास एक ये pen है, ठीके, ये मेरे पास एक pen है, ठीके, और ये मेरे पास मान लेजे earth है, ये मान लेजे मेरे पास pen है, और ये मान लेजे मेरे पास earth है, अब मैं क्या करता हूँ, इस pen को भी fake ता हूँ, ठीके, और इस earth को भी fake ता हूँ, ठीके, ऐसा नहीं consideration अगर मैं without the consideration of the cause of motion cause of motion यहां पर क्या होने वाला है हमारा जैसे कि force या mass ठीक है तो mass और force की consideration ना करते हुए अगर मैं सिर्फ और सिर्फ इसकी study की बात करता हूं study in the sense कि यहां पर बात कर लेते हैं यह imaginary figure है ठीक है यह एक imaginary figure मुझे सिर्फ और सिर्फ यहां पर यह समझाना है कि mass यहां पर consider आपको नहीं करना होता है ठीक है तो यहां पर अगर मैं pan को यहां पर एक थ्रो कर रहा हूं तो हमारे पास equation of motion हुआ करते थी याग करो स्कूल लेवल पर हमने यह चीज़े पढ़ी हुई है equation of motion तो equation of motion हमारे पास क्या है जैसे कि वी इक्वेल टू यू प्लस 80 एस इक्वेल टू यू टी प्लस हाफ 80 स्कूर ठिक वी स्कूर इक्वेल टू यू स्कूर प्लस 2 एस अब एक बात बताईए इसमें कहीं पर भी इन तीनों equations में हैं क्या इन से में कहीं पर भी मट कलोग्राम करना नाम है नहीं तो याद रखेगा जब भी हमारी कंशिडरेशन होती है सिर्फ और सिर्फ और सुर्फ पाम मीटर एंड टाइम के हिसाफ से मीटर एंड टाइम के हिसाफ से ना कि किलोग्राम के हिसाफ से तो वह जो हमारी study है वह हमारी study कहलाती है kinematics kinematics में हम हर एक body को किसमे convert कर देते हैं एक point में यह pen भी कैसा study कर रहा हूं है इस pen को मैंने क्या माना हुआ है एक point ठीक है अर्थ को भी क्या मान लिया एक point और इस point को मैं इस तरह से फिक रहा हूं ठीक है एक यू विलोशिटी से एक यू विलोशिटी से उसके बाद किसे particular time के बाद मैंने यहाँ पर calculation कर ली उसकी maximum velocity की ठीक है जो at the time हमने velocity achieve की है ठीक है तो final velocity की बाद हम यहाँ पर कर सकते हैं ठीक है imagination है ठीक है यह simple हमने imagination बात किये क्यों कि एक pen को भी हमने point माना हुआ है और अर्थ को भी हमने point माना हुआ है ऐसा लिए कि अर्थ अगर बहुत ज़्यादा बड़ी है तो उसको हम मास को consider करेंगे नहीं यहाँ पर हम बात करें काइनमेटिक्स की तो काइनमेटिक्स में हम मास या cause of motion को study नहीं करते हैं काइनमेटिक्स के अगर simple सी बात करें तो यहाँ पर जो study होती है without without considering without considering the cause of the cause of motion while kinetics में जो होता है that is with considering with considering the cause of motion the cause of motion ठीक है with considering the cause of motion अब काइनेटिक्स की बात कर लेते हैं थोड़ी तो काइनेटिक्स में क्या होगा कि जब मैं बात करता हूं काइनेटिक्स में जैसे की अगर मैं काइनेटिक energy की बात करों कैनेटिक energy का formula आपको पता है half mv2 तो यहाँ पर देखेगा M आ चुका है अगर M आ चुका है तो भाई simple सी बात है पैन की जो kinetics qr hrh i4 अर्थ की kinetic energy से obvious से कम होगी भले से इन दोनों की velocity इनिज्टे में। से में जो इसकी काइनेटिक एनर्जी वह मास्क पर इंड कर रही है तो जो हमारे पास मास को स्टीडर करके जो बाते होती है वोगंसी होती है डाइनेमिक्स में काइनेटिक वाला पार्ट होता है बल गदियार्ण से हम बोल देते हैं जिसमें हम फोर्स की कंसीडेशन की बात कर रहे हैं मास की कंसीडेशन की बात कर रहे हैं ठीक है तो यह जो हमने यहां पर देखा है यह जो हमने यहां पर देखा है काइने में आगे भी difference करवाता रहांगा आपको समझहाता रहांगा कैसे होती हैं अभी हमें सिंपल बेसिक बेसिक चीज़ों को हम यहां पर लेकर चल रहे हैं ठीक है तो बेसिक चीज़ें हमने यहां पर कवर कर लिए अब हम बात कर लेते हैं अगर मैं आप से संफ्टी कर एक आंसर दीजीगवा मुझहें अगर मैं आप से कहता हूं कि यहां ठीक एक एक हैने जिससे आप कहोगे deformable नहीं है क्योंकि आपको दिख रहा है कि यार आप उसे सिंपल आइस से नहीं देख सकते कि उसमें deformation आ रहा है तो आप सीधा वोलोगे सर यह तो deformable नहीं है ठीक है अगर वो deformable नहीं है तो जड़ा एक छोटी सी चीज याद रखेगा यहां पर मैं बात कर रहा हूं deformable और the real और the real solids की याद रखेगा हमारी अर्थ क्या है रियल है ना imaginary तो नहीं है और अगर यह real हमारा word है तो इसमें जितने भी solids हैं वो real है या नहीं imaginary तो नहीं है अगर वो सारे के सारे solids हमारे real हैं तो real solids के हिसाफ से वो real solids हमारे deformable 100% है अब आप कहोगे कि सर deformable हैं तो हमें दिख क्यों नहीं रहे अब जड़ा लेके चलते हैं उस concept को जो आपको थोड़ा बहुत आइडिया होगा जिसे हम बोल देते थे हुक्स लोग हुक्स लोग आपने कॉलेश टाइम में थोड़ा बहुत पढ़ा होगा इसके बारे में हम अभी आगे content में भी डिख्तस करेंगे हम इसे कहां पर पढ़ने वाले हैं बस आप मुझे सिर्फ और सफ यह सोडिया ना सिग्मा इक्वलटोरीय एसने सिग्मा एक्वल्क बोर है कि इस ञांब हो होगा यंश मोडली से यंज मोडिले से बोलते हैं एफसाल होता है स्ट्रेन ठेक और यहां पर कौन सी ट्रेन हैं यह क्यों कि यहां पर हम नॉर्मल इस्ट्रेस की बात कर रहें तो यहां पर होता है लोंगिट्यूडनल स्ट्रेज्ञ्ण यह विए एक इंट्रेस्टिंग कॉंसेप्ट जिसके बारे मैं डील करूंगा आगे नेक्स्ट चैप्टर चैप्टर टू के अंदर इस्टेसल मतलब longitudinal change length में जो longitudinal change divided by original length तो delta yl हमारे पास यह होता है तो यहां से बताइएगा जो change हो रहा है वो कितना आया PL upon AE जो change हुआ वो कितना है PL upon AE अब एक बाद बताइए अगर किसी एक body पर आपने force लगा रखा है तो उसे क्या 0 बोलोगे नहीं न अगर आपने बोडी को ले रखा है तो क्या उसके original length 0 है नहीं न अगर आपने बोडी को ले रखा है तो उस पर एक या 0 हो चुका है नहीं न और अगर मैं real की बात कर रहा हूं तो real में young's modulus क्या है मेरा कुछ ना कुछ है चाहे वो कोई साभी material क्यों ना हो e की value कुछ ना कुछ है ठीक है और अगर e की value कुछ ना कुछ है तो यहां पर आपको क्या देखने को मिल रहा है यहां पर आपको क्या देखने को मिल रहा है कि यह जो डेल्टा की value है यह कुछ ना माइन में जा रहा होगा कि हमारे पास जितने भी इस रियल एंवार्मेंट में इस अर्थ के ऊपर जितने भी सॉलेड्स हैं वो सारे के सारे डिफॉर्मेवल हैं आप सुपरमेन खुद से हो अगर आप यह कहते हो कि मैं पैन को खीच नहीं पा रहा तो आप खीच चुके हो उस ठीक है जबकि real में वो चीज़े हो रही है ठीक है तो यहां पर mechanics of deformable और real solid के अंदर अगर हम बात करें तो इसमें हम बात कर लेते हैं कि जो body हमारी deformable है जो body हमारी rigid नहीं है अब यहां से एक बात हमें real समझ में आती है कि जो rigid bodies होती है जो engineering mechanics का concept है वो fully theoretical है वो fully theoretical है कि engineering mechanics का जो concept होता है वो हम rigid body के मानके चलते हैं और rigid body हमारी जो परफेक्ट rigid body होती है that is the imaginary body θs the imaginary body जो अरथ पर आपको नहीं मिलने वाली है अरथ पर आपको सारी ways कैसे मिलने वाली हैcard real solid जो कि deformable होते हैं बात कि यह हमारे लिए एक तो इसी तिरोटिकल कॉंसेप्ट है बट हां बेस हमारा इसी से क्रेट होता है हम पहले से ही जैसे काइनमेटिक्स में आपने देखा था ना कि हमने imagination कर ली क्या कितना भी कितना भी बड़ा क्यों ना हमारे पास planet भी क्यों ना हो ठीक है उसे भी हम क्या मान के चल लेते थे एक छोटा सा point एक छोटा सा point ऐसे ही इसमें हमने क्या माना हुआ है defamation 0 defamable body ही नहीं ठीक है तो यहां पर हम जब mechanics की सोरी strength of metal के बाद कर रहे हैं तो strength of material में एक बोड़ी यह लेके चला strength of material में एक बोड़ी यह लेके चला और इस बोड़ी पर मैं force लगा रहा हूं ज्यादा समझेगा मैं force लगा रहा हूं F is side और F is side तो यह मेरा समेशन fx क्या दे रहा है समेशन fx इसमें क्या रहा है जीरो समेशन fx को कैसे किया करते हैं ठीक है यह आप engineering mechanics में अच्छे से पढ़ चुके हो ठीक है जो students सौम को पहले वीडियो से देख रहे हैं वो याद रखेगा कि engineering mechanics में हम forces के analysis अच्छे से कर चुके हैं forces को analyze करो पहले कि forces कैसे कैसे होते हैं किस तरह के forces होते हैं तो यहाँ पर एक्ष डायरेक्शन में जो forces का सम हो रहा है उसके forces का सम हमारा कितना हो रहा है जीरो यह दिख रहा है मुझे अगर मैं समेशन fy की बात करूं तो y direction में y direction में इस body के लिए हमने इंगने में डायरेक्शन में बनाना भी अच्छ है समझ लिया है तो फ्री डायरेग्राम की study है मेरी तो इस फ्री डायरेग्राम में कितने forces हैं सिर्फ और सिर्फ दो इतो दिख रहे हैं और कोई forces हैं क्या क्या नहीं नहीं तो वह तो zero होगी है न समेशन M की बात स्टार्टिंग में फोर्स कपल यह साथ चीज़े क्या होती हैं बट फिर भी मैं आपको इनके वारे में भी डिटेल अनालिसिस सोम में भी लेके चलने वाला हूं किसके अंदर टाइप ओफ लोड के अंदर अभी हम बात करेंगे उसकी अभी हम बेसिक चीज़ों को लेके चल इस में इसका मतलब किसमें है यह स्टेटिक अवस्तहां में यह से तो यह और यह जो बोर्डी है यह है डिफोर्म मेंड वाड़ी तो यह भागी तो नहीं को जो क्यों कि यह स्टैटिक हो रही है बिलकुistes कि हम kleine कर रहा है strength of material के मतलब यह है मेरी real body यह है मेरी real body और अगर मैं real body की बात करूँ तो real body यहाँ पर real body क्या होगी real body होगी deform अब यहाँ अगर student यह सोच रहे हैं कि sir यह जो चीज होती है यह यहाँ से आप इसे इधर भगा रहे हो इसका मतलब यह तुसर मूव कर रही है ऐसे नहीं यह movement नहीं है यह यहाँ पर इसका movement नहीं है यह यहाँ पर क्या है इसका deformation इसे हम बोलते हैं यहाँ पर deformation तो यह जो Deformation जो होता है उसी की study की जाती है इस फॉर्मले से जिसको हम आगे deal करने वाले हैं बात क्लियर हैं तो हमारे पास जो सौम की हम study करते हैं वो भी किसमें कर रहे हैं हम static सवस्था में तो static वस्था में net equilibrium हमेशा होगा याद रक्राइग इस चीज्य की condition जो मैं आप से बोल रहा हूं कि जो हम की study करते हैं तो het हम करते हैं net equilibrium में आपके syllabus के according हम सिर्फ और सिर्फ static करते हैं हम सिर्फ और सिर्फ किसको अवस्था में बाते करें स्टाइटिक वस्था में तो याद रखेगा जब भी म्पूरी सौम को अपने हिसाब से पढ़ रहे हैं आपकी लबस के हिसाब से तो सौम net equilibrium हर एक पॉइंट का रहेगा हर एक पॉइंट एवरी पॉइंट इंदी वोडी एवरी every point in the body in the body remains in equilibrium remains in equilibrium यह point आज लिखवा रहा हूँ इसको भूलिएगा मत ठीक है every point in the body remains in equilibrium for the sysom condition हमेसा याद रखेगा इस चीछ को ठीक है तो यह चीछ हो पही हमारे पस स्वाम से reality साथ यहां हर एक बोड़ी की बीधों एब की यहां तक की बाद हो चुकी है ठीक है लास्त हमारास्थ जो एक compressible fluids and gases को हम जब ली बोल देते हैं compressible fluids compressible fluids ठीक है तो यहां जो मैं बात कर रहा हूं मलब mechanics of fluid की तो mechanics of fluids में हम यहां इन दोनों fluids की study करते हैं mechanics के वैसे सब्सक्राइब के वैसे सब्सक्राइब क्योंकि external effect लगाए जा रहें internally क्या हो रहा है वो सारी चीजे भी हम यहां पर देखते हैं, बट, मेंचीर यहां पर क्या है, यहां पर बात हो रही है, fluids की, solids की नहीं, ठीक है, यहां पर भी हम internal effects देखेंगे, बट उसे हम Som नहीं बोलेंगे, उसे हम FM बोलेंगे, यहां पर यह subject का नाम हो जाता है, FM, fluid mechanics, इस subject का नाम हो जाता है, सौम, strength of material, इस subject का नाम हो जाता है, EM, EM मतलब engineering mechanics, देखो, यहां पर, चाहे हम civil की बात करें, चाहे हम mechanical की बात करें, core subject की तरह, ठीक है, चाहे हम un electrical student की बात करें, जो की mechanical cadre के इसाफसे questions को देखते हैं, ठीक है, subjects को देखते हैं, तो यहां पर, जितने भी हम यहां पर, यह आपके branches मैंने लिखी हुई थी mechanics की, एक है mechanics of rigid body, एक है mechanics of deformable body, एक है mechanics of fluid, तो आपको यहां पर साफ दिख रहा है, कि यह individual subject आप पढ़ते हो, individual subject, एक subject है हमारे engineering mechanics, एक subject है हमारे पास strength of material, and एक subject है हमारे पास fluid mechanics, तो यह तीनो subject सब separately पढ़ते हो, ठीक है, तो detail analysis करना engineering mechanics का, वो engineering mechanics में आप देखेगा, सोम का हम करेंगे, आपसमें बाते करेंगे इसमें, और यहां पर FM का FM वाले subject में हम deal करने वाले हैं, ठीक है, यहां पर लिखा हुआ है, तो यहां content देख के डरना नहीं है, पहली बात, ठीक है, यह सोम जो होता है, सोम की बात करें या फिर हम बात करें FM की, हम बात करें सोम की या बात करें हम FM की, तो सोम और FM यह काफी basic subjects हैं और landy subjects है, याद रखेगा, इसमें पहले ही आपको reality पता हुनी चाहिए, सोम and FM basic subject हैं और landy subject हैं, बट इनके जो basic हैं जो concept है बहुत ही easy होते हैं ठीक है तो आपको यह नहीं देखना है कि बहुत सारा content क्या है में चीज है कर एक चीज क्या है बहुत ही easy है कि आपको बस base लेकर चलना है मेरे साथ कोई दिक्कत नहीं होगी आपको एक एक छोटी-छोटी चीजे समझने में ठीक है तो इस्टाइट करते हैं फर्स्ट हमारा content है content में फर्स्ट चेप्टर हमारा introduction आपको इस cantilever beam का design करना है तो आपको यह पता होना चीज़ है पहली बात पहली चीज़ आप यह जो design कर रहे हो यह क्यों कर रहे हो भाई बस ऐसी ख्वाव आया तो सपना आया था इस वह से design कर लिया आपने ऐसे थोड़ी होता है आपको में चीज़ क्या है में है आपके पास लोड क्या लगा हुआ है लोड क्या लगा हुआ है external environment में लोड क्या लगा हुआ है जिसके लिए आप cantilever beam बना रहे हो ठीक है तो आपके पास सबसे पहले पता होने चीज़ है रहा है लोड की स्क्राइब कराद में लोड कितने टाइप क्यों होते हैं और यहां पर कौन सा कैसा लगा हुआ है ऐसा भी लोड हो सकता है यह भी हमारा लोड होता है जिसे hey कोमेंट बोल देते हैं या फिर ट्विस्टिंग टॉर्क बोल देते हैं वह भी हमारे पास लोड होता है लोड इस इस सिंपल फोर्स और कपल तो आप फोर्स एंड कपल जो इसके उपर लगा रहे हो ठीके वो चीज़े कैसी लगी नहीं है वे सब चीज़े एक्स्टरनल जो कि आपको होती है जबल अगर आपके पास लोड ही आपको नहीं पता है तो हमिंट लिवरण क्यों यह होते हैं यह हमें पता होता है ठीक है और उसको पता करने के लिए पहले यह पता करना चाहिए आपको बोल दिया गया पॉइंट लोड है है तो कैसा अगर आपसे बोल जाएगा यूडील है तो कैसा यूवील है तो कैसा तो यह सारी चीज़े आपको पता होनी चाहिए पहले चीज़ ठीक है उसके बाद इसले लिया क्योंकि अगर आप यहां पर बना रहे हो तो इसके प्रोपरिटी कैसी क्या रवर की बना लोगे है ना क्या वह स्टील के बनाओगे का स्टारिंग की बनाने वाले हो वूट की बनाने वाले हो तो आपको पहले पता होनी चाहिए प्रोपर्टी स्कौन कौन सी जैस की hai yesει ya simpl Ouch that was the Cletu क्या होती है आपको पहले ये चीजे पता अग्या और चैप्टर आप पहले तो पता करूंकि यह इस टो परHarटी इस टेसे हॉती है हाइब से सिप्थ इरा करेंगे अभी यहां नहीं समझोगे अब आपर इस्ट्रेस टी डेफिनिशन से सिंपल सिर्फ पर बस चैप्टर टू से हमारे पास इंपोर्टेंट शुरू हो जाता है ठीक के इस्ट्रेस स्ट्रेंट अलग अलग समझेंगे सब्सक्राइब मैंने आपको देखो अलग-अलग कलर से चीज़े लिखे हुए है इनके बारे में भी है कुछ चीज़े सीर फोस डाइग्राम एंड बेंडिंग मोमेंड डाइग्राम सायद आपने नाम सुने होंगे सब्सक्राइब अगर आपने तीन चेप्टर नहीं पढ़ें तो आपको फिर यह वाली चीज़े आगे समझने में बहुत दिक्क्त आने वाली है तो पहले आप सिक्वेंस वाई जाएंगे पहले आप तीन सब्जेक्ट तीन चैप्टर पढ़ेंगे इन तीन चैप्टर का बेसिक हमें समझना है सबसे जादा टाइम हमारा जो है वो इन तीन चैप्टर में जाने वाला है सबसे जादा टाइम पहले ही मैं आपको इनके बारे में डिल करेंगे नेक्स्ट हमारे पास और चैप्टर्स हो जाते हैं तो यह हमारे पास ज्यादर टाइम कंजूमिंग चैप्टर नहीं है बहुत ही नॉर्मल से इंदम सिंपल चैप्टर सही ठीक है ऐसे यहां पर सबसे ज्यादर इन त्यॉट इसमर से इस नॉर्मल होने वाली है सारी चैप्टर से इन तीन चैप्टर में आपको न्यूद दीखेंगी बाकि सारी है उम्मीद है आपको यह चीजह समझ में आ गई होंगी हमने आज जो डिल किया है हमने इस वीडियो में जो डिल किया है वह बेसिकली स्टेंथ उप मटियरल का इंट्रोडक्शन पाइट था तो हमने अभी आउट ओफ सिले बस कुछ डिल नहीं किया हमने बेसिकली यहां पर इंट्रोड़क्शन को कवर कर लिया है हमने यहां पर भी इंट्रोड़क्शन को कवर कर लिया है ठीक है तो यहां पर इंट्रोड़क्शन हमारा क्या हो चुका है एंड ठीक है हमारा यहां पर इंट्रोड़क्शन हो चुका है एंड तो इंट्रोड़क्शन की बात तो हमने कर लिए complete ठीक है अब next वीडियो में हम बात करने वाले हैं type of load के बारे में then stress strain curve के बारे में and then बात करेंगे properties के बारे में ठीक है कोई भी doubt होता है कोई भी doubt होता है आप सीधे app में जाकर बिल्कुल पूछ सकते हैं जो हमने स्टार्टिंग में लेके चलें क्योंकि स्टार्टिंग बहुत इंपोर्टेंट होती है अगर आप को स्टार्टिंग सही कुछ भी अपने curiosity का कुछ भी अगर आप बहुत जादा अपने माइंड को इधर दो चलाते हैं तो बिल्कुल चलाओ हम यहां पर आपके लिए ही मुझूद है ठीक है आपके अगर माइंड में कुछ भी questions आ रहे हैं तो अभी आप पर जाके वो questions मुझसे पूछ सकते हैं या फिर personal contact पर आप questions पूछ सकते हैं this is my whatsapp number आप simple songs related जो भी questions होते हैं चाहे फिर्स लेक्टर से ही मैं आपको इचीज़ बता रहा हूं कि जो भी questions होते हैं आप directly मुझसे पूछ सकते हैं ओके आपके doubt हमारे लिए important हैं ठीक है जितने भी आपके doubt है वो आप कीजिए ठीक है उनको solve कीजिए तभी आप आगे बढ़िएगा ठीक है क्योंकि ये चीज़े बहुत important होने वाली हैं साथ ही मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ आपको थोड़ा सा मेरे साथ देना होगा सा अमीद है आपको पता होगा आपका ultimate aim क्या है ठीक है ultimate aim ये है किसी exam को crack करना नहीं है actual आपका ultimate aim ये होना चाहिए रात दिन सोते जाकते हमेशा ये चीज़ याद होनी चाहिए कि मुझे इसमें जाना है जो भी आपके dream job में जो भी आपके dream job में मुझे उसमें real में जाना है ठीक है अगर आप वो चीज़ सोच के चल रहे हो तो आपको ये सारी चीज़े में एक चीज़ और करनी होगी जो मैं theory के साथ में रखूंगा आपके साथ बस वो timely आपको complete करना है इनके साथ में आपको assignments इनके साथ में आपको assignments, assignments, questions भी provide करता रहूंगा जो कि आपको खुद से भी लगाने होंगे ठीक है हम वीडियो में discuss करने वाले है questions, questions, theory, questions, theory ठीक है extra assignments आपकी जिम्मेदारी होगी आप उन assignments को करेंगे और उन assignments का discussion उससे आप करेंगे ठीक है जो भी आपकी questions की query होगी वो app के थुरू या WhatsApp के थुरू आप करेंगे ठीक है जरूरी है ये चीज़ बच्तरों करेंगे